Good evening all of you. आप सभी को कंपटीशन व्यू लर्निंग क्लासेज में स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जो बात करेंगे bpsc में geography optional और यूपीएससी में geography optional की तैयारी कैसे करें, इस वीडियो में bpsc geography optional का टोटल सिलेबस बतलाएंगे और साथ ही साथ कंपटीशन में कैसे सक्सेस करें उसका स्ट्रेटजी भी बताएंगे। तो आज जो बात होने वाली है sixty seventh bpsc mains, sixty eight bpsc mains, वैसे विद्यार्थियों के लिए जो geography optional से bpsc क्रैक करना चाहते हैं, चाहे विद्यार्थी न्यू हो या ओल्ड हो। ओल्ड कहने का अर्थ है यहाँ ज्योग्राफी से रिलेटेड, जैसे बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होंगे जो ज्योग्राफी बैकग्राउंड से होंगे, जिनके पास एक बेसिक कॉन्सेप्ट होगा। बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे होंगे जो टेक्निकल स्टूडेंट होंगे या दूसरे दूसरे उनका ऑनर्स पेपर होगा, उनके लिए भी बात किया जाएगा। अब हम लोग आते हैं डायरेक्ट सिलेबस पर। देखिए, जो मेरा संस्थान है वो आपका कंपटीशन व्यू लर्निंग क्लासेज है। अब हम लोग आते हैं सिलेबस पे बात करते हैं। ध्यान दीजिएगा, sixty seventh, sixty eight bpsc mains geography optional, geography optional. ध्यान दीजिएगा, bpsc में जो मेंस होता है, किसी भी पेपर का जो मेंस होता है उसका टोटल थ्री हंड्रेड मार्क्स होता है। टोटल मार्क्स कितना होता है तो थ्री हंड्रेड मार्क्स होता है। साथ ही साथ थ्री आवर्स आपके पास टाइम्स होंगे। जो क्वेश्चन पेपर होगा वह दो सेक्शन में डिवाइड होगा। आपका क्वेश्चन पेपर दो सेक्शन में डिवाइड होगा, section, section A and section, section B. Every section में सिक्स क्वेश्चन होंगे। टोटल जो क्वेश्चन होगा सिक्स क्वेश्चन होगा every section. Each section has six question and three solves every section. Total solve the question numbers of six, but every sections, every sections, every section three question. तो थ्री क्वेश्चन सेक्शन ए से, थ्री क्वेश्चन से, सेक्शन बी से आपको सोल्व करना होगा। और टोटल तो एक क्वेश्चन कितने मार्क्स का होगा, तो एक क्वेश्चन आपका फिफ्टी मार्क्स का, फिफ्टी मार्क्स का होगा। यहां पर ध्यान देना है, टाइमिंग आपके पास थ्री आवर्स का टाइमिंग है। और यहां पर एक और चीज है, जैसे यहां पर आते हैं क्वेश्चन पेपर दो पार्ट्स में तो होगा, सेक्शन ए सेक्शन बी। अब यहां सेक्शन ए में जो क्वेश्चन होगा वह आपका first number, second number, third number, fourth number, fifth number and sixth number. यहां पर जो क्वेश्चन होगा वो सेवेंथ, एट, नाइन, टेंथ, इलेवन और ट्वेल्थ। अब यहाँ एक और चीज देखना है कि जैसे सेक्शन ए में जो फर्स्ट क्वेश्चन होगा उसमें ए और बी होगा, फर्स्ट का ए भी होगा, तो इस तरह से एवरी क्वेश्चन आपका उसमें दो क्वेश्चन होगा ए बी ए बी करके। तो इस तरह से आपका कितना टोटल यहाँ बारह क्वेश्चन है, आपको लिखना है छह क्वेश्चन, तो छह क्वेश्चन यहाँ से आप थ्री क्वेश्चन कोई भी क्वेश्चन आप चूज कर सकते हैं, यहाँ से भी आप थ्री क्वेश्चन थ्री क्वेश्चन चूज कर सकते हैं। लेकिन अगर ए बी ए बी हम जोड़ते हैं तो टोटल कितने क्वेश्चन हो जाएंगे, बारह क्वेश्चन होंगे, छह में प्रत्येक में ए बी, तो छह दूनी बारह। तो एवरी क्वेश्चन जो होगा आपका जनरली कितने मार्क्स का हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव मार्क्स का होगा। और जिस क्वेश्चन को भी हम लिखेंगे उसका ए बी दोनों लिखना होगा, ऐसा नहीं है कि फर्स्ट का ए लिख दिए सेकेंड का बी लिख दिए, ऐसा नहीं है। तो ये तो आपका पैटर्न है। अब यहाँ जो bpsc में जो सिलेबस है उस सिलेबस पर बात करते हैं। सिलेबस तो आपका सिलेबस यहां क्या होगा, दो पार्ट्स में डिवाइड होगा। एक जो होगा वो आपका सेक्शन ए, सेक्शन ए और एक सेक्शन, एक सेक्शन बी होगा। अब सेक्शन ए में क्या होगा, तो यहां ध्यान दीजिएगा, फिजिकल ज्योग्राफी, फिजिकल ज्योग्राफी और से इसी में आपका क्या होगा, ह्यूमन ज्योग्राफी। यहां पर क्या है, Indian geography, Indian geography plus geography of Bihar. अब इंडिया प्लस बिहार से जो सेक्शन बी है उससे तीन क्वेश्चन का आंसर देना है और इससे भी तीन क्वेश्चन का आंसर देना है। अब जो सेक्शन बी है वो तो फुल्ली इंडियन ज्योग्राफी है प्लस बिहार का ज्योग्राफी है। अगर आप यूपीपीसीएस में जाते हैं तो यूपी का ज्योग्राफी है, यूपीएससी में जाते हैं तो ओनली फॉर इंडियन ज्योग्राफी है, आपका बिहार का ज्योग्राफी नहीं है। अब यहां हम फिजिकल ज्योग्राफी पर आते हैं, इसका डिटेल्स करते हैं।
ध्यान दीजिएगा, फिजिकल ज्योग्राफी। अब फिजिकल ज्योग्राफी में क्या क्या है? जियो मॉर्फोलॉजी, जियोमॉर्फोलॉजी, ओशनोग्राफी, ओशनोग्राफी, और क्या है? क्लाइमेटोलॉजी, और क्या है? सॉइल, और क्या है? इन्वायरमेंट, इकोलॉजी, इकोलॉजी इन्वायरमेंट का सेक्शन। ध्यान दीजिएगा, ज्योग्राफी में फिजिकल ज्योग्राफी का बहुत अधिक इंपॉर्टेंस है। यहां पर आपको एक मैटर ध्यान देना है, जो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन होगा, हमने बोला कि सेक्शन ए में छह क्वेश्चन होंगे, जिसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड जो क्वेश्चन होगा इसी से रिलेटेड होगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो होगा वो आपका जियोमॉर्फोलॉजी से रिलेटेड होगा, जो कि फर्स्ट का ए भी होगा, फर्स्ट का बी होगा। अगर आप टोटल जियोमॉर्फोलॉजी कंप्लीट कर लेते हैं, एक क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया। जो सेकेंड क्वेश्चन होगा वह आपका ओशनोग्राफी क्लाइमेटोलॉजी से होगा। ओशनोग्राफी क्लाइमेटोलॉजी सेकेंड नंबर जो क्वेश्चन होगा इसका ए भी प्लस इसका बी भी। थर्ड जो क्वेश्चन होगा ये दोनों से क्वेश्चन होगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन इसमें भी ए और बी दोनों। तो सेक्शन ए में फिजिकल ज्योग्राफी से तीन क्वेश्चन होगा। अगर आप फुल्ली फिजिकल ज्योग्राफी कंप्लीट कर लेते हैं तो दो क्वेश्चन का आंसर यहां पर इजी वे में दे पाइएगा। आप जियोमॉर्फोलॉजी से एक क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए, एक क्वेश्चन ओशनोग्राफी क्लाइमेटोलॉजी से एक क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए। आपको सेक्शन ए में तीन ही क्वेश्चन का आंसर देना है, जिसमें दो क्वेश्चन अब फिजिकल ज्योग्राफी से, यहाँ चूंकि तीन क्वेश्चन है, मान लीजिए हम फुल्ली सिलेबस पढ़े हैं, सारा कंप्लीट कर लिए हैं, लेकिन तीनों क्वेश्चन हम सही रूप से नहीं लिख पाते हैं, तो दो क्वेश्चन तो आराम से जब हम फुल्ली कंप्लीट कर लिए हैं तो आराम से सोल्व कर देंगे। तो सेक्शन ए में दो क्वेश्चन यहाँ सोल्व हो जाएगा। अब सेक्शन ए में फिजिकल ज्योग्राफी एक था, एक क्या था, ह्यूमन ज्योग्राफी। अब हम बात करते हैं ह्यूमन ज्योग्राफी का। ह्यूमन ज्योग्राफी, अब ह्यूमन ज्योग्राफी में क्या है, यहां पर जियोग्राफिकल थॉट है, उसके बाद क्या है, पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन है, उसके बाद क्या, सेटलमेंट, सेटलमेंट, उसके बाद पॉलिटिकल, पॉलिटिकल ज्योग्राफी, ये मेजर आपका यहां पर। तो ध्यान दीजिएगा, जियोग्राफिकल थॉट, भूगोल का चिंतन या भूगोल का विकास, जियोग्राफिकल थॉट जो है वह जियोग्राफिकल थॉट चिंतन होता है। इससे जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ नंबर जो क्वेश्चन होगा इसी से क्वेश्चन होगा सामान्यतः। फिफ्थ जो क्वेश्चन होगा यहां से क्वेश्चन होगा, सिक्स्थ यहां प्लस एक इकोनॉमिक ज्योग्राफी है, इकोनॉमिक ज्योग्राफी यहां से सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन होगा। ये अगर फिफ्थ नंबर क्वेश्चन हो गया, ये आपका sixth number question A B A B करके है। अगर हम जियोग्राफिकल थॉट को फुल्ली कंप्लीट कर ले, यहां दस टॉपिक्स है जियोग्राफिकल थॉट में, तो एक क्वेश्चन हम यहां लिख सकते हैं। तो एक यहां लिख दे सेक्शन ए से जियोग्राफिकल थॉट से, और दूसरा जो हम लिख दे कहां से, फिजिकल ज्योग्राफी से, तो तीन क्वेश्चन मेरा कंप्लीट हो गया। हमको तो एग्जाम क्रैक करना है, ज्योग्राफर्स नहीं बनना है। ये स्टूडेंट को सोचना चाहिए कि आप bpsc क्रैक करने के लिए आए हैं कि जियोग्राफर, ज्योग्राफर बनने के लिए आए हैं, भूगोलवेत्ता बनने के लिए आए हैं। तब तो आप फुल्ली सिलेबस, जितना सिलेबस है डिटेल्स अध्ययन कीजिए, मास्टर डिग्री कीजिए, पीएचडी कीजिए, नेट जेआरएफ कीजिए, रिसर्च कीजिए, जो भी आपको करना है वो करते रहिए। लेकिन अगर आपको bpsc क्वालिफाई करना है, 67, 68, 69 जो bpsc है geography optional से क्वालिफाई करना है, तो आप फिजिकल ज्योग्राफी और थॉट को कंप्लीट करके सेक्शन ए से आप आराम से तीन क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। अगर आप पॉपुलेशन सेटलमेंट या पॉलिटिकल ज्योग्राफी से भी क्वेश्चन, इकोनॉमिक पॉलिटिकल ज्योग्राफी में चार पांच ही चैप्टर्स है, इकोनॉमिक ज्योग्राफी में भी बहुत कम चैप्टर्स है, हार्डली पाँच सात bpsc syllabus के अकॉर्डिंग। जो भी हम बात कर रहे हैं यहाँ पर bpsc syllabus के अकॉर्डिंग। तो यहाँ आपका ए सेक्शन ए का, सेक्शन ए का सिलेबस हुआ। अब हम सेक्शन बी में बात करते हैं। सेक्शन बी, तो सेक्शन बी में क्या है, यहां भी छह क्वेश्चन होगा। अब यहां जो क्वेश्चन होगा इंडियन ज्योग्राफी और geography of Bihar, geography of Bihar, तो यहां भी टोटल सिक्स क्वेश्चन होंगे और आपको तीन, थ्री क्वेश्चन यहां सोल्व करना है। अब देखिए होता क्या है, जो फर्स्ट क्वेश्चन होगा इंडियन फिजिकल ज्योग्राफी से रिलेटेड होगा, जिसमें इंडिया का आपका स्ट्रक्चर पढ़ना होगा, इंडिया का आपका फिजिकल डिवीजन पढ़ना होगा, मानसून पढ़ना होगा, मानसून पर अल नीनो का प्रभाव, ला नीना का प्रभाव पढ़ना होगा, और वाटर रिसोर्सेज होगा, यहाँ पर सॉइल्स होगा। तो ये फ-, इंडियन ज्योग्राफी का फर्स्ट जो क्वेश्चन होगा वहाँ। फिर यहाँ पर क्या है कि आपका जो रिसोर्स है, खनिज संसाधन है, ऊर्जा संसाधन है, आपका जितने जलीय संसाधन है, स-, आपको जो भी रिसोर्स है वो सभी रिसोर्स को यहाँ पढ़ना है इंडियन ज्योग्राफी में। सबसे पहला फिजिकल ज्योग्राफी है इंडियन के, इंडिया का, उसके बाद रिस-, अ, रिसोर्स, उसके बाद क्या है यहाँ पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन यहाँ मेजर एक चैप्टर्स है, और उसके बाद यहाँ नेक्स्ट क्या है, तो नेक्स्ट जो है आपका एग्रीकल्चर है, ट्रांसपोर्ट है, राज-, राजनैतिक स्थिति है जो आपका political geography, Indian political geography जो पड़ोसी देशों के साथ, नेबरिंग कंट्री के साथ जो रिलेशंस है, आपका इंडियन ओशन का पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस यहाँ पढ़ना है। ठीक, तो ये चीज़ जैसे सिक्सटी सिक्स bpsc में क्या पूछा था, सिक्सटी सिक्स bpsc में पूछा था भारत चाइना रिलेशन, जो सीमा विवाद है, भारत चा-, चाइना का जो सीमा विवाद है उस सीमा विवाद से पूछा था। आप देखिएगा कि भारत के पड़ोसी देशों के साथ सीमा संबंध, तो ये इंडियन ज्योग्राफी में आपका, उसके साथ इंडियन रीजनल डेवलपमेंट है, डिस्ट्रिक्ट स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर, स्टेट स्तर पर जो रीजनल डेवलपमेंट है, तो ये इंडियन ज्योग्राफी में है। और बिहार में क्या, तो बिहार में, बिहार में जो इंडिया में चैप्टर्स है वही चैप्टर्स बिहार में है। जैसे structure of Bihar, physical division of Bihar, Bihar में वाटर रिसोर्सेज, बिहार में फ्लड, बिहार में ड्रॉट, और क्या पॉपुलेशन। जैसे अभी आपका बिहार में जो ऑप्टिमम पॉपुलेशन है, ऑप्टिमम पॉपुलेशन कहने का मीनिंग है कि अधिक जो जनसंख्या है क्या बिहार के लिए रिसोर्स है, अदरवाइज बिहार के लिए बर्डन है। तो इस तरह के क्वेश्चन होंगे। तो यहाँ पर जनरली बिहार से जो क्वेश्चन होता है दो क्वेश्चन से तीन क्वेश्चन तक कभी-कभी होता है। जो रेस्ट क्वेश्चन होता है आपका तीन क्वेश्चन या चार क्वेश्चन जो होता है वो इंडियन ज्योग्राफी का होता है। तो ये आप इंडियन ज्योग्राफी, अब इंडियन ज्योग्राफी कोई भी कैंडिडेट उतना ही अच्छा अंडरस्टैंडिंग रख सकता है जितना कि वो फिजिकल ज्योग्राफी और ह्यूमन ज्योग्राफी। इसीलिए ज्योग्राफी में जो पढ़ाई होता है फिजिकल ज्योग्राफी से स्टार्ट होता है। फिजिकल ज्योग्राफी, ह्यूमन ज्योग्राफी जो विद्यार्थी जितना ज़्यादा समझेगा इंडियन ज्योग्राफी वो उतना ही अच्छा समझेगा, क्योंकि इंडियन ज्योग्राफी में करंट अफेयर्स का इंपॉर्टेंस अधिक है। ऐसे ज्योग्राफी में ही करंट अफेयर्स का इंपॉर्टेंस है, but Indian geography, geography of Bihar में करंट अफेयर्स अधिक है। तो ये तो सिलेबस की बात हुई। अब हम लोग बात करते हैं कि स्टार्टिंग कैसे किया जाए। आप अगर स्टार्टिंग करते हैं तो ये स्टार्टिंग करने के लिए हमने बोला कि दो तरह के कैंडिडेट होते हैं। एक वैसे कैंडिडेट होते हैं जो बीटेक किए हुए हैं, कोई टेक्निकल डिग्री है उनका, अदर अदर ऑनर्स पेपर है, मास्टर अदर डिग्री से अदर सब्जेक्ट से किए हैं और वो geography optional पढ़ना चाहते हैं। तो सबसे पहले एनसीईआरटी क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ में जो दो बुक आता है, क्लास इलेवेंथ में दो बुक है, एक फिजिकल और एक इंडियन फिजिकल। उसी तरह से क्लास ट्वेल्थ में क्या है, रिसोर्स है, तो एक इंडियन रिसोर्स या एक इंडियन वुमेन ज्योग्राफी, एक वर्ल्ड का वुमेन ज्योग्राफी। पहले वो आराम से ये दोनों बुक को घर पे पढ़ ले। उसके बाद, उसके बाद जब वो क्लास में आएंगे, क्लास में आएंगे, ऐसा नहीं कि क्लास में इससे रिलेटेड नहीं बताया जाएगा, बताया जाएगा, लेकिन कोई चीज आप पहले कर लेते हैं तो सही है। मेरे द्वारा क्या करवाया जाएगा, मैं, हम आप को क्या क्या हेल्प करेंगे, कैसे गाइड करेंगे कि आप सही रूप से एग्जाम क्रैक करें। ज्योग्राफी में आपका मार्क्स 190, 200 प्लस हो। अनेकों मेरे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका मार्क्स 190 प्लस है, 200 के करीब है। अनेकों आपका सिक्सटी फिफ्थ, सिक्सटी सिक्स्थ में bpsc में मेरे विद्यार्थी ऐसे हैं जिनका मार्क्स इतना अच्छा आया है। अब यहां पर क्या है, सबसे पहले physical geography, physical geography, physical geography में जियोमॉर्फोलॉजी, ओशनोग्राफी, क्लाइमेटोलॉजी प्रारंभ किया जाएगा। आपका यहां पर मैपिंग पर, मैपिंग पर अधिक जोर दिया जाएगा। आप जानते हैं ज्योग्राफी मीन्स होता है मैपिंग कंप्लीट करना, मैपिंग पर अधिक जोर दिया जाएगा। आपको पॉइंट वाइज जो भी पढ़ाया जाएगा, आपको एक अंडरस्टैंडिंग दिया जाएगा, समझाया जाएगा। आपको किसी भी तरह के याद करने जैसे मगअप करने वाली समस्या नहीं होगा। जैसे अदर अदर सब्जेक्ट में होता है कि आपको मगअप ज्यादा करना होता है, यहाँ आपकी अंडरस्टैंडिंग पर काम होता है। इसीलिए आप जनरली देखते होंगे कि जो भी टेक्निकल स्टूडेंट है वो geography optional है, geography optional ही लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या है, अंडरस्टैंडिंग मजबूत करना है। तो आपको फिजिकल ज्योग्राफी से स्टार्ट करवाएंगे, मैपिंग पर बहुत ज़्यादा ध्यान देंगे, साथ ही साथ हर एक चैप्टर का अंडरस्टैंडिंग कंप्लीट करवाएंगे, साथ ही हर एक चैप्टर का आपको रिटन नोट्स संस्था के द्वारा दिया जाएगा। हर एक चैप्टर का क्लास में भी लिखवाया जाएगा, ऐसा नहीं कि क्लास में नहीं लिखवाया जाएगा, क्लास में समझाया जाएगा, लिखवाया जाएगा, साथ साथ हर एक चैप्टर का रिटन नोट्स दिया जाएगा। इस तरह से तो सबसे पहले फिजिकल ज्योग्राफी पर काम किया जाएगा, उसके बाद ह्यूमन ज्योग्राफी पर काम किया जाएगा।
और जब physical geography, human geography complete हो जाएगा तब हम इंडियन ज्योग्राफी पर आएंगे और ज्योग्राफी ऑफ बिहार पर आएंगे। और आपको क्लास में राइटिंग प्रैक्टिस अधिक मात्रा में करवाया जाएगा। जैसे डेली आपको दिया जाएगा फर्स्ट टाइम में या क्लास के लास्ट टाइम में कि आपको 20 मिनट के समय में एक क्वेश्चन को लिखिए। जितना ज़्यादा आप राइटिंग प्रैक्टिस करते हैं उतना ही एग्जाम हॉल में आप अपना अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको मेरे द्वारा या ये संस्था जो आपका ये संस्था है कंपटीशन व्यू लर्निंग क्लासेज के द्वारा आपको geography optional की तैयारी करवाई जाएगी। दोस्तों, जो लोग भी geography optional की तैयारी करना चाहते हैं वे संस्था से संपर्क करें, संस्था में आए। और साथ ही साथ जो लोग मेरे वीडियो को देख रहे हैं वो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल्स को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। जय हिंद। कंप्लीट।